तो जैसा कि मैंने आपको बताया, गैल्वेनोमीटर से वोल्ट मीटर बनाने के लिए आपको अब अपना जो शंट है, जो रेजिस्टेंस है, वो कैसे लगाना होगा, गैल्वेनोमीटर के साथ में सीरीज में लगाना होगा। ये ट्रिक मैंने आपको पहले भी बताई है। तो यहाँ पे हम इसको लगाएंगे सीरीज में। अब इस रेजिस्टेंस का वैल्यू क्या होगा, तो देखिए एक तो ये बात ध्यान रखिएगा कि शंट वर्ड का जो यूज़ है वो हम केवल गैल्वेनोमीटर से मीटर बनाते वक्त करते हैं। यहाँ पर हम इसको शंट नहीं बोलते, लेकिन हमें ये समझना है कि हम उसी रेजिस्टेंस की बात कर रहे हैं जिसकी मदद से हम गैल्वेनोमीटर को क्या बनाने वाले हैं, वोल्ट मीटर बनाने वाले हैं। तो अब हमने यहाँ पे क्या किया, इसको लगा दिया सीरीज़ में अपने गैल्वेनोमीटर के साथ। हम जानते हैं सीरीज़ में करंट सेम रहेगा, तो दोनों में हमने करंट की वैल्यू सेम रख के हमारे रेजिस्टेंस की वैल्यू निकाल ली, जिसकी मदद से हमारा गैल्वेनोमीटर क्या बनने वाला है, वोल्ट मीटर बनने वाला है। आप समझ ही गए होंगे वी क्या है, रेंज ऑफ वोल्ट मीटर है। आई जी पहले ही बता चुका हूँ, full scale deflection current of galvanometer है, और आर जी आपका रेजिस्टेंस ऑफ गैल्वेनोमीटर है। अगर क्वेश्चन में दिया जाता है कि आपका जो गैल्वेनोमीटर का रेजिस्टेंस है वो बहुत ही छोटा है, नेग्लिजिबल है, तो आप उस केस में अपने इस लोड की वैल्यू जो आपने यहाँ सीरीज़ में लगाया है डायरेक्ट लिख सकते हो वी बाय आई जी। तो ये था हमारा कन्वर्जन ऑफ गैल्वेनोमीटर। इस पर यही दो तीन फॉर्मूले हैं जिन पे सवाल बनते हैं। अब हम मेजरिंग डिवाइसेस में आगे बढ़ते हैं। मेजरिंग डिवाइसेस में आगे बढ़ने से पहले हम देखेंगे व्हीट स्टोन ब्रिज। गैल्वेनोमीटर के साथ साथ व्हीट स्टोन ब्रिज का भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। व्हीट स्टोन ब्रिज के फंडामेंटल के ऊपर ही हमारा पोटेंशियोमीटर और हमारा wheat stone, uh, sorry meter bridge दोनों ही बेस्ड हैं। तो let's see what is wheat stone bridge. Wheat stone bridge जो है वो इस तरीके से हमारे पांच रेजिस्टेंसेस का एक अरेंजमेंट होता है, जिसमें कि हम कहते हैं कि व्हीट स्टोन ब्रिज बैलेंस्ड है अगर R one upon R three is equal to R two upon R four, या हम ऐसे भी बोल सकते हैं R one upon R two is equal to R three upon R four. ये आप आपस में इंटरचेंज कर सकते हो, लेकिन इन, ये कंडीशन अगर सेटिस्फाई होती है तो हम कहते हैं कि यहाँ का पोटेंशियल और यहाँ का पोटेंशियल बराबर हो जाएगा, यानी इस ब्रांच में कोई करंट नहीं जाएगा। ये बैलेंसिंग की कंडीशन होती है। यहाँ अगर गैल्वेनोमीटर लगाते हो तो उसमें डिफ्लेक्शन क्या आएगा, ज़ीरो। ऐसी कंडीशन में आपके ये दोनों सीरीज़ में हो जाएंगे, ये दोनों सीरीज़ में हो जाएंगे और इनके सीरीज़ आपस में पैरेलल हो जाएंगे। यहाँ अगर इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस पूछा जाए तो ये मैं आपको पहले भी कॉम्बिनेशन ऑफ रेजिस्टेंस में बता चुका हूँ, फिर से बता रहा हूँ, आप इस फॉर्मूले से कॉम्बिने इसकी इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस की वैल्यू निकाल सकते हो। और क्वेश्चंस कैसे बनते हैं, जैसे यहाँ देखिए ये व्हीट स्टोन ब्रिज का एक ऐसा क्वेश्चन है जो देखने पे व्हीट स्टोन ब्रिज नहीं लगता, लेकिन आप समझिए कि अगर आपके रेजिस्टेंसेस इस तरीके से लगा के दिए गए हैं तो this is another form of Wheatstone bridge. तो इस केस में भी आप बैलेंसिंग चेक करके इस ब्रांच का करंट ज़ीरो कर सकते हो और आप सीधे सीधे इसको सॉल्व करके इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकाल सकते हो।
जैसे यहाँ हमने इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस की वैल्यू निकालनी है। अब ये हमें दिख रहा है कि ये बैलेंस्ड व्हीट स्टोन ब्रिज है क्योंकि यहाँ और यहाँ, यहाँ और यहाँ रेजिस्टेंसेस सभी सेम दिए हैं, तो इस ब्रांच में कोई करंट नहीं जाएगा। ये दोनों सीरीज़ में हो गए, ये दोनों सीरीज़ में हो गए, तो इनका इक्विवेलेंट कितना हो गया आर बाय टू। ये दोनों सीरीज़ में हो गए तो इनका इक्विवेलेंट कितना हो गया R by two. Are by two और आर बाय टू पैरेलल में हो गए तो इक्विवेलेंट कितना हो गया इसका, सॉरी ये कैपेसिटर की तरह सॉल्व कर दिया। आर और आर सीरीज में हो गए तो टू आर, आर और आर सीरीज में हो गए तो two R, two R two R आपस में पैरेलल में हो गए तो इक्विवेलेंट क्या हो गया आर। तो यहाँ से आपने इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकाल लिया। अब हम मेजरिंग डिवाइस की बात करते हैं विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, जिस पे काफ़ी क्वेश्चन बनते हैं, that is called potentiometer. Potentiometer वो काम कर सकता है जो कोई भी नहीं कर सकता। ये पोटेंशियल डिफरेंस मेजर कर सकता है, यानी ईएमएफ मेजर कर सकता है without drawing a current from the circuit. Potential difference को हम ईएमएफ तब बोल रहे हैं जब ये कोई करंट ड्रॉ नहीं कर रहा। यही इसकी सबसे खास बात है कि ये कोई करंट ड्रॉ नहीं करता। वोल्ट मीटर बिना करंट ड्रॉ करे आपको पोटेंशियल डिफरेंस नहीं दे सकता, इसलिए अगर आप उसे किसी सेल के अक्रॉस लगाओगे तो वो आपको ईएमएफ नहीं पोटेंशियल डिफरेंस देगा। ईएमएफ चाहिए तो पोटेंशियोमीटर काम में लेना होगा। पोटेंशियोमीटर के ऊपर तीन तरीके के सवाल बनते हैं, या तो internal resistance of a cell measure कर लें, या EMF of a cell measure कर लें, या उसके ईएमएफ्स को दो सेल के कंपेयर कर लें। पोटेंशियोमीटर में आपको पता है पोटेंशियोमीटर वायर है जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, जिसके ऊपर की आपका बैटरी जो होता है, जिसको प्राइमरी सेल भी कहते हैं, इसका हम इसका ये कहिए कि हम इसका वोल्टेज जो है वो यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट करके रखते हैं और इसकी पर यूनिट लेंथ से हमें कुछ ना कुछ वोल्टेज मिलता है। तो जैसे यहाँ पे सी डी के बीच में अगर हमें निकालना है कि कितना पोटेंशियल डिफरेंस है, तो वो पोटेंशियल डिफरेंस हम निकाल सकते हैं करंट जो सर्किट में फ्लो कर रहा है। इस वैल्यू की कैलकुलेशन में ये जो हमारे पास प्रोपोर्शनैलिटी विद लेंथ आता है, यानी आपके वायर के टुकड़े की जितनी लेंथ होगी उतना उसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस होगा। इसे हम कहते हैं पोटेंशियल ग्रेडियंट। कैसे? यहाँ जो भी आपका वोल्टेज डिफरेंस है इस वायर के अक्रॉस, उसको डिवाइड बाय लेंथ कर देते हैं तो वो बन जाता है पोटेंशियल ग्रेडियंट, यानी वो ये बताता है कि पर यूनिट लेंथ के साथ में आपको कितना वोल्टेज मिलेगा। और यही पोटेंशियोमीटर की सबसे खास चीज़ है, यही उसका प्रिंसिपल है। तो देखिए इसकी मदद से हम कैसे ईएमएफ कंपेयर कर सकते हैं दो सेल्स का। यहाँ अगर आपको इस फॉर्मूले में कोई कंफ्यूजन है तो मैं एक बार एक्सप्लेन कर देता हूँ। करंट इन सर्किट कितना होगा, अगर आपको लग रहा है ये फॉर्मूला कैसे आया तो हम ऐसे ही इसको निकाल सकते हैं। करंट क्या होगा, total EMF upon total resistance. Total EMF हमारा प्राइमरी सेल है, टोटल रेजिस्टेंस कितना है, internal resistance of primary cell plus external resistance of the wire. ठीक है, करंट आ गया। अब रेजिस्टेंस ऑफ सीडी कितना होगा, तो हम जानते हैं R equal to rho L by A, यानी हमारा जो रेजिस्टेंस है वो किसके प्रोपोर्शनल होता है, लेंथ के। तो हमारे वायर की जो लेंथ है उससे अगर हमने वायर के टोटल रेजिस्टेंस को डिवाइड कर दिया तो हमें क्या मिल गया, रेजिस्टेंस पर यूनिट लेंथ। अब हम जितना टुकड़ा लेंगे, जितना टुकड़ा हम लेंगे उसकी लेंथ यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दें तो हमें रेजिस्टेंस अपने टुकड़े का मिल गया। तो V बराबर I R में आर सी डी यानी रेजिस्टेंस ऑफ दिस टुकड़ा is equal to R by L into L. तो यहाँ से ये फॉर्मूला आया है आपका पोटेंशियल डिफरेंस सी डी का, और यहाँ से आपकी प्रोपोर्शनैलिटी आई है लेंथ के साथ। अब आपको यहाँ सवाल में क्या देखना है, अगर आपको ई एम एफ निकालना है तो ई एम एफ तो बहुत आसान है। आपने कोई भी सेकेंडरी सेल लगाया और मान लीजिए उसके लिए बैलेंसिंग लेंथ आई एल और आपका जो पोटेंशियल ग्रेडियंट है वो एक्स है, तो आप बोलोगे उस सेल का ई एम एफ कितना हो गया, X into L. Potential gradient आप समझ गए ना, पर यूनिट लेंथ पे कितना पोटेंशियल है। तो आपका अगर सेल जो है सेकेंडरी सेल जैसे यहाँ आपने लगाया और ये सेकेंडरी सेल आपका बैलेंस हुआ कितनी लेंथ पर, एल लेंथ पर, तो आप क्या बोलोगे, बैलेंसिंग लेंथ। बैलेंसिंग लेंथ आ गई आपकी। बैलेंसिंग लेंथ का मतलब इस गैल्वेनोमीटर में कोई डिफ्लेक्शन नहीं होना चाहिए। तो ये बैलेंसिंग लेंथ आ गई। इस बैलेंसिंग लेंथ से आपको मालूम पड़ रहा है कि आपकी बैटरी का जो ई एम एफ है वो बैलेंस हो गया है, किससे, वायर के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस से। तो वायर के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस कैसे निकाला, पोटेंशियल ग्रेडियंट से अपनी बैलेंसिंग लेंथ को मल्टीप्लाई कर दिया। अब अगर दो सेल को आपको कंपेयर करना है ई एम एफ को, तो आप क्या देखोगे, पहले भाई दोनों में पोटेंशियल ग्रेडियंट तो सेम है, तो दोनों के ई एम एफ कंपेयर करेंगे तो उसमें से पोटेंशियल ग्रेडियंट वाला फैक्टर तो कैंसिल हो गया, केवल और केवल किस पे डिपेंड करेगा, बैलेंसिंग लेंथ पे। जिसका बैलेंसिंग लेंथ ज़्यादा होगा ऑब्वियसली उसका ई एम एफ ज़्यादा होगा, क्योंकि उसको बैलेंस करने के लिए हमें वायर के ज़्यादा लेंथ के अक्रॉस ड्रॉप लेना पड़ा है। तो इस तरीके से हम क्या मेजर कर सकते हैं, कंपेयर कर सकते हैं ई एम एफ और ई एम एफ मेजर भी कर सकते हैं। आपको डायग्राम देख के ये समझ में आना चाहिए कि क्वेश्चन जो है वो किसका है और आपसे वो क्या पूछ रहा है। अगर क्वेश्चन आपको पोटेंशियोमीटर का ना भी दिखे और इस तरीके का अरेंजमेंट दिखे तो भी आप समझ जाएँ कि ये किसका क्वेश्चन हो सकता है, पोटेंशियोमीटर का। इसके अलावा जो पोटेंशियोमीटर से हम कैलकुलेट कर सकते हैं वो है internal resistance of a cell. Internal resistance of a cell के लिए इस तरीके का डायग्राम आपको दिया जाएगा। इस डायग्राम को देखकर आप समझ सकते हैं कि we have to calculate internal resistance. Internal resistance का कैलकुलेशन इस तरीके से किया जा सकता है जिसमें कि आप बैलेंसिंग लेंथ लेते हैं, जिसमें आप पहला लेंथ जो है वो तब लेते हैं जब ये स्विच ओपन होता है और बाद में आप दूसरा बैलेंसिंग लेंथ लेते हैं जब ये स्विच क्लोज होता है। On the basis of this you can calculate the internal resistance of a cell. Question में आपको दिया जाएगा कि एक्सटर्नल लोड लगाया गया है, ये जो स्विच है ये ऑन है उस केस में, मतलब ओपन है और उस केस में बैलेंसिंग लेंथ इतना है, बाद में ये स्विच क्लोज किया जाता है तो बैलेंसिंग लेंथ एल टू आता है। तो पूछा जाएगा बताइए इंटरनल रेजिस्टेंस कितना होगा। तो we can calculate the value of internal resistance directly by this formula by keeping the value of two balancing lengths and the external load जो यहाँ हमने पैरेलल में लगाया है किसके साथ, अपने, अ, सेकेंडरी सेल के साथ या सेकेंडरी बैटरी के साथ में।
इसके अलावा पोटेंशियोमीटर में एक चीज़ और है जो पूछी जाती है, that is called sensitivity of potentiometer. Sensitivity हमें ये बताता है कि कितना potential, small potential drop per unit length पे हमने डाला हुआ है, that is called sensitivity. ये ऐसा क्यों है? क्योंकि सेंसिटिविटी का मतलब है कि आप छोटे से छोटा पोटेंशियल जो है उसको मेजर कर सको, छोटे से छोटे ईएमएफ को मेजर कर सको। वो आप कर, कब कर पाओगे? जब आपकी लेंथ पर, पर यूनिट लेंथ पर छोटे से छोटा ड्रॉप हो। तो क्या होगा उस केस में, आप ज़रा सा भी बैलेंसिंग करोगे तो आप उस स्मॉल ईएमएफ को भी कैलकुलेट कर सकते हो। इसके लिए आपका जो पोटेंशियल ग्रेडियंट है उसका क्या होना ज़रूरी है? छोटा होना ज़रूरी है। जितना छोटा आपका पोटेंशियल ग्रेडियंट होगा उतनी ही आपकी सेंसिटिविटी जो है वो ज़्यादा होगी। अगर क्वेश्चन पूछता है कि सेंसिटिविटी को कैसे बढ़ाया जा सकता है, तो पहला तरीका है कि हम लेंथ ऑफ पोटेंशियोमीटर वायर जो है उसको बढ़ा दें। क्यों? पहले मान लीजिए एक मीटर पे आपका वोल्टेज जो था, प्राइमरी ईएमएफ जो था वो बैलेंस हो रहा था। अब अगर आपने दो मीटर कर दिया तो आपने क्या कर दिया, पर यूनिट लेंथ पे जो पोटेंशियल ड्रॉप है उसको रिड्यूस कर दिया, तो डेफिनेटली आपने क्या बढ़ा दी, सेंसिटिविटी बढ़ा दी। दूसरा तरीका ये होता है कि हम सर्किट में जो करंट है उसको रिड्यूस कर दें तो अपने आप जो ड्रॉप है वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। पोटेंशियोमीटर का एक स्पेशल केस होता है, that is called metre bridge. Potentiometer के वायर की लेंथ फाइनाइट नहीं है, मतलब हम उसे कुछ भी ले सकते हैं अकॉर्डिंग टू आवर यूज, लेकिन मीटर ब्रिज के केस में जो वायर की लेंथ ली जाती है वो वन मीटर ही ली जाती है। इसका फ़ायदा ये है कि बैलेंसिंग लेंथ जो है वो आप आ, आसानी से क्या कर सकते हो, कैलकुलेट कर सकते हो कि अगर एक तरफ की एल है तो दूसरे तरफ की डेफिनेटली वो हंड्रेड माइनस एल ही होगी, क्योंकि टोटल वायर का जो लेंथ है वो हंड्रेड सेंटीमीटर है। तो इस तरीके का अरेंजमेंट यहाँ पे हमको मिलता है। एक तरफ हमें नोन रेजिस्टेंस दिया जाता है, दूसरे बॉक्स में हमें कहा जाता है कि रेजिस्टेंस बॉक्स है, तो की कॉम्बिनेशन पूछा जाता है, गैल्वेनोमीटर लगा होता है। ये आप देख सकते हैं कि आपका बैलेंस्ड व्हीट स्टोन ब्रिज है। क्यों? क्योंकि ये आपके चार रेजिस्टेंस है जो यहाँ लगे हुए हैं। एक तरफ आपका नोन रेजिस्टेंस लगा हुआ है, दूसरी तरफ आपकी एल लेंथ के वायर का रेजिस्टेंस है, तीसरी तरफ आपका अननोन रेजिस्टेंस है और चौथा आपके hundred minus L length of wire का रेजिस्टेंस है। जब बैलेंसिंग होती है तो यहाँ कोई डिफ्लेक्शन नहीं होता, यानी कि R one upon R two is equal to R three upon R four. इससे आप निकाल सकते हो कि आपने जो यहाँ पे रेजिस्टेंस बॉक्स में कैलकुलेट करना है उसका वैल्यू कितना है। क्वेश्चन में आपको यही दिया जाएगा कि आपके इस की कॉम्बिनेशन के लिए रेजिस्टेंस की वैल्यू क्या होगी। अगर ये लेंथ आपको दिया जाए तो आपको ये लेंथ और ये रेजिस्टेंस दे दिया जाए तो बाकी काम आप कर ही लेंगे। क्यों? क्योंकि ये लेंथ अगर एल है तो दूसरा डेफिनेटली हंड्रेड माइनस एल होगा और ये नोन रेजिस्टेंस आपको दिया ही जाएगा, तो आप अननोन रेजिस्टेंस की वैल्यू इजीली कैलकुलेट कर सकते हो। तो let's see some questions based on it.
क्वेश्चन में हमें दिया है कि 100 वोल्ट वोल्ट मीटर है जिसका रेजिस्टेंस 20 किलो ओम है, इसको हमने कनेक्ट किया है सीरीज में with a very high resistance R. जब हम इसको एक लाइन जो कि 110 वोल्ट की है लगाते हैं तो ये 5 वोल्ट रीड करता है। तो बताइए मैग्नीट्यूड ऑफ रेजिस्टेंस आर कितना है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, करंट की वैल्यू निकालते हैं। करंट की वैल्यू क्या होगी, तो हमें दिया है कि किसके अक्रॉस ज्वाइन किया है, 110 वोल्ट के अक्रॉस ज्वाइन किया है। किसको, रेजिस्टेंस आर को। और वोल्ट मीटर का रेजिस्टेंस कितना दिया है, 20 किलो ओम। यहाँ से हमें किसकी वैल्यू मिल गई, आई की वैल्यू मिल गई। अब हमें क्वेश्चन में वोल्ट मीटर का रीडिंग कितना दिया है, 5। ये किसके बराबर होगा, करंट इनटू रेजिस्टेंस। तो रेजिस्टेंस हमारा आर है, करंट का value 110 upon R plus 20 into ten raise to power three है। क्या किया हमने, सबसे पहले करंट का वैल्यू निकाला। कैसे निकाला, जिस लाइन के अक्रॉस जोड़ा है उसका वोल्टेज दिया है, रेजिस्टेंस को सीरीज में लगाया है तो R plus twenty into ten raise to power three. तो यहाँ पे हमारा एक ही अननोन बचा जो कि आर है, कैलकुलेट कर लेंगे कितना आएगा, 420 into ten raise to power three ohm. अगले क्वेश्चन में हमें दिया है कि गैल्वेनोमीटर है जिसमें 30 डिविजन्स हैं, करंट सेंसिटिविटी 20 माइक्रो एम्पियर पर डिवीजन है, रेजिस्टेंस दिया है 25 ओम। तो पूछा है किस तरीके से आप इसको अमीटर बनाएंगे जो कि अप टू 1 एम्पियर रीड कर सके, कैसे आप इसको वोल्ट मीटर बनाएंगे जो कि आपका 1 वोल्ट मेजर कर सके। तो देखिए 30 डिवीजन दिए हैं और करंट सेंसिटिविटी दी है, तो इससे आप क्या निकाल लेंगे, full scale deflection current of galvanometer निकाल लेंगे, 20 micro ampere per division, number of division 30। तो यहाँ से आपका गैल्वेनोमीटर करंट आ गया, कितना हो गया ये 600 माइक्रो एम्पियर। और यहाँ पे आपको आई का वैल्यू दिया है यानी रेंज ऑफ अमीटर दिया है 1 एम्पियर, और आपसे रेजिस्टेंस पूछा है तो कौन सा रेजिस्टेंस है जिसको आप यहाँ लगाएंगे, शंट का फॉर्मूला हमें लगाना है। शंट का फॉर्मूला क्या होता है, I G R G upon I minus I G. तो आई जी का वैल्यू आपके पास है, आर जी यानी रेजिस्टेंस ऑफ गैल्वेनोमीटर आपको दिया हुआ है, आपको एम्पियर का जो वो एम्पियर मीटर है आपका मीटर है उसकी आपको रेंज मालूम है, रखेंगे तो आप शंट रेजिस्टेंस की वैल्यू निकाल लेंगे, दैट इज 0.015 ओम। अब वोल्ट मीटर के लिए वी आपको दिया है 1 वोल्ट, आपको रेजिस्टेंस पूछा है कितना होगा, तो इसका फॉर्मूला क्या है, V by I G minus R G. V आपके पास है, आई जी हम ऊपर निकाल चुके, आर जी सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो हमें वोल्ट मीटर बनाने के लिए कितना रेजिस्टेंस मिलेगा, सॉल्व करेंगे तो ये हमें मिलेगा 1641.67 ओम। आप देख सकते हो कि अमीटर के लिए छोटे से छोटा रेजिस्टेंस चाहिए होता है और वोल्ट मीटर के लिए बड़े से बड़ा, यानी अमीटर के लिए हम आइडियली चाहते हैं कि रेजिस्टेंस ज़ीरो हो और वोल्ट मीटर के लिए हम चाहते हैं आइडियली रेजिस्टेंस इनफाइनाइट हो।
अगले क्वेश्चन में हमें कहा है कि जो गैल्वेनोमीटर है वो डायग्राम में जीरो डिफ्लेक्शन शो कर रहा है, तो आर का वैल्यू बताइए। ये बैलेंस्ड व्हीट स्टोन ब्रिज का क्वेश्चन है। इसमें आपको क्या करना है, हंड्रेड बाय टू हंड्रेड ये जो रेशो है ये किसके बराबर होना चाहिए, तो देखिए आर और हंड्रेड पैरेलल में लगे हुए हैं, तो इधर का रेजिस्टेंस कितना हो गया, R into hundred upon R plus hundred upon यहाँ कितना है फोर्टी, तो R one upon R two, R three upon R four. केवल इतना सा है कि आर थ्री का वैल्यू आप आर और हंड्रेड के पैरेलल कॉम्बिनेशन से निकालेंगे। सॉल्व करेंगे तो आर का वैल्यू हमको ट्वेंटी फाइव ओम मिल जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन में हमें बोला है कि मीटर ब्रिज है, यहाँ डायग्राम में दिखाया हुआ है, रेजिस्टेंसेज है जो गैप में लगाते हैं आर वन और आर टू। क्वेश्चन में बोला है कि इनके लिए बैलेंसिंग लेंथ थर्टी है। अब टेन ओम का रेजिस्टेंस जो है वो हम अलग से ऐड कर देते हैं इन द गैप, तो बैलेंसिंग लेंथ बदल के फोर्टी सेंटीमीटर हो जाता है। तो क्वेश्चन में पूछा है R one upon R two का वैल्यू बताइए और आर वन आर टू का वैल्यू बताइए। तो देखिए यहाँ पे बैलेंसिंग लेंथ एल वन और एल टू मान लेते हैं। पहले केस में हमें दिया है कि आर वन आर टू के लिए बैलेंसिंग लेंथ है थर्टी सेंटीमीटर, मतलब एल वन का वैल्यू थर्टी है। तो मैंने आपको बताया था ये बैलेंस्ड व्हीट स्टोन ब्रिज है। R one upon R two को हम थर्टी बाय सेवेंटी लिख सकते हैं, तो आर वन आर टू का वैल्यू आ गया थ्री बाय सेवन। अगली बार बोला है कि आर वन में भी टेन जोड़ दो, आर टू में भी टेन जोड़ दो, और ये बैलेंसिंग लेंथ बदल के थर्टी से फोर्टी हो जाती है। तो ये फोर्टी हो गई तो दूसरी कितनी हो गई सिक्सटी। यही फ़ायदा है आपके मीटर ब्रिज का। तो यहाँ से आप आर वन आर टू की वैल्यू सॉल्व करके निकाल सकते हैं। सॉल्व करेंगे तो हमें आर वन बराबर मिलेगा सिक्स ओम और आर टू बराबर हमें मिलेगा फोर्टीन ओम। यहाँ क्वेश्चन में हमें दिया गया है कि कोई फर्क करंट जो है वो फ्लो नहीं करता गैल्वेनोमीटर में, तो हमसे पूछा है अननोन रेजिस्टेंस एक्स का वैल्यू। ठीक है, बैलेंसिंग लेंथ इधर सिक्सटी है तो इधर फोर्टी है। हमें दिया गया है resistance per unit length of the wire A B zero point zero two ohm per centimetre है। पूछा है total current supply by the battery भी बताओ। तो एक्स का वैल्यू कैसे निकालेंगे, यहाँ आप देख सकते हो बैलेंस्ड व्हीट स्टोन ब्रिज है ये, तो एक्स बाय सिक्सटी का value is equal to two, sorry x by sixty is equal to two ohm divided by forty. तो यहाँ से एक्स का वैल्यू हमें मिल जाएगा। अब चाहें तो हम ये कर सकते हैं कि 60 सेंटीमीटर को मल्टीप्लाई करें 0.02 से, 40 सेंटीमीटर को मल्टीप्लाई करें 0.02 से, इनके रेजिस्टेंस निकाल के यहाँ रखें। पर हम देख सकते हैं कि 0.02 का फैक्टर दोनों तरफ रेशो में आएगा, तो वो फाइनली कैंसिल आउट ही होना है। तो डायरेक्ट हम यहाँ से x का वैल्यू निकाल सकते हैं, ये हमें मिल जाएगा थ्री ओम। हाँ, करंट की वैल्यू अगर हमें निकालनी है तो उसके लिए हमें रेजिस्टेंस का जो फैक्टर दिया है पर यूनिट लेंथ वो यूज़ करना पड़ेगा। यहाँ पे करंट हमारा कितना होगा, तो हमें बैटरी का वोल्टेज दिया है four, balanced wheat stone bridge है तो बैलेंस्ड व्हीट स्टोन ब्रिज का इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस हम निकाल लेंगे। बैलेंस्ड व्हीट स्टोन ब्रिज का रेजिस्टेंस निकालने का तरीका मैंने आपको ऊपर बताया है।
इस फॉर्मूले से हम आर इक्विवेलेंट की वैल्यू निकालेंगे तो ये आएगा टेन बाय सेवन। फार्मूला यहाँ पर है, आप देख सकते हैं, ये मैंने ऊपर आपको बताया हुआ है। तो करंट का वैल्यू यहाँ आएगा सॉल्व करने पर 2.8 एम्पियर। बैलेंस्ड व्हीट स्टोन ब्रिज आपको दिख ही गया है, एक्स आर वन बन जाएगा, ये आर टू, ये आर थ्री, ये आर फोर। हमारे इस क्वेश्चन में हमें दिया गया है कि potentiometer circuit length of wire जो है वो 3 मीटर है, resistance of this wire is 4.5, length AC पूछा है जिससे कि कोई डिफ्लेक्शन गैल्वेनोमीटर में नहीं होगा। यहाँ पे हम देख सकते हैं कि क्वेश्चन में हमें ये नहीं दिया है कि पोटेंशियल ग्रेडियंट कितना है, तो पोटेंशियल ग्रेडियंट पहले हमें निकालना पड़ेगा। पोटेंशियल ग्रेडियंट क्या हो जाएगा, पहले तो हम ये निकालें कि आई इंटू आर और फिर उसको डिवाइड बाय लेंथ कर दें। तो हमारा आई कितना है, तो 5 वोल्ट हमारा प्राइमरी ईएमएफ है, 4.5 हमारा ये रेजिस्टेंस है वायर का, plus 0.5 internal resistance of the primary cell है, तो करंट इन द सर्किट आ गया इतना। इसको मल्टीप्लाई करेंगे वायर के रेजिस्टेंस से, डिवाइड करेंगे वायर की लेंथ से, तो इससे तो हमें क्या मिला, इससे हमें मिला हमारा पोटेंशियल ग्रेडियंट। ये कितना आ जाएगा, तो ये आ जाएगा 1.5। अब क्वेश्चन में हमको दिया है कि ये जो बैलेंसिंग लेंथ है ये 3 वोल्ट को बैलेंस कर रही है, तो पोटेंशियल ग्रेडियंट को बैलेंसिंग लेंथ, बैलेंसिंग लेंथ कितना दिया है वही हमसे क्वेश्चन में पूछा है। सॉरी, इसको हम एक्स नहीं मान सकते, इसको हमने पोटेंशियल ग्रेडियंट मान लिया, तो इस लेंथ को हम एसी ले लेते हैं, एसी, ठीक है ना। हमारा पोटेंशियल ग्रेडियंट हमें मालूम है, बैलेंसिंग लेंथ मालूम है, और ये बैलेंस किसको कर रहा है, 3 को, तो यहाँ से एसी का लेंथ कितना हो जाएगा, थ्री अपॉन वन पॉइंट फाइव, यानी कि 2 metre. Please like, share and subscribe my channel. Press bell icon for important notifications and update, ताकि टाइमली आपको सभी इंपॉर्टेंट अपलोड्स मिलते रहें। आप हमारा ब्लॉग भी विजिट कर सकते हैं, दैट इज़ questionnahibanta.blogspot.com, जहां पे आपको सभी लेक्चर्स के रिटर्न फॉर्मेट में जो नोट्स हैं वो अवेलेबल हैं और क्वेश्चंस के सोल्यूशन अवेलेबल हैं। आपको कोई सजेशन है तो आप मुझे मेल कर सकते हैं, मेरा मेल आईडी यहाँ दिया हुआ है। Facebook page और इंस्टा पे आप tips of the day के लिए ज्वाइन कर सकते हैं।